अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाने जा रहे हैं Green Peas stuff aaloo tikki। हम Aaloo tikki बनाने वाले हैं हरे मटर की और आलू की। तो जिसके लिए मैंने ये हरे मटर को बॉईल करके इसको दरदरा सा मैंने ग्राइंड कर लिया है जार में। ज़्यादा पेस्ट नहीं बनाना है आपको, दरदरा सा ही ग्राइंड करना है इसको। तो हम मटर की फिलिंग बना लेते हैं। मैंने इसमें वन टेबल स्पून ऑयल डाला है और हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डाला है। ऑयल ज़्यादा नहीं डालना है आपको, कम ही डालना है। ये मैंने एक छोटी सी प्याज ली है, उसको बारीक चॉप कर लिया है। प्याज को हम अच्छी तरह से भून लेंगे ऑयल में। तो प्याज हमारी भुन चुकी है, थोड़ी सी ब्राउन हो चुकी है। ये अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट लिया है मैंने, वन टीस्पून इसमें डाल देंगे। लहसुन नहीं है, सिर्फ अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट है। आप चाहे तो थोड़ा सा बारीक कट कर लीजिए हरी मिर्ची और अदरक को और डाल दीजिए चॉप करके। तो अदरक और हरी मिर्ची के पेस्ट को थोड़ा सा सौटे कर लिया है। अब इसमें जो हमने मटर को ग्राइंड किया था वो मटर हम डाल देंगे। ये आधा कप मैंने मटर लिया है। थोड़ा सा मटर को हम भून लेंगे प्याज के साथ। तो मटर को मैंने थोड़ा सा भून लिया है। अब इसमें गरम मसाला डालेंगे वन टीस्पून और हाफ़ टी स्पून इसमें मैंने सॉल्ट डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए सॉल्ट। थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया डालेंगे हम इसमें और ये बहुत ही टेस्टी होती है खाने में। आप इसको ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और इतना इजी है इसको बनाना, बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी होती है ये। तो अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेंगे हम मटर में। तो ये देखिए हमारी मटर की फीलिंग बनकर बिल्कुल रेडी है। इसको हम डिश में निकाल कर ठंडा कर लेंगे। ये मैंने दो बड़े साइज़ के आलू लिए हैं, इनको मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है अच्छी तरह से। अब इसमें मैं हाफ़ टी स्पून सॉल्ट डाल रही हूँ और अदरक और हरी मिर्चों का पेस्ट वन टीस्पून डालेंगे। वन टीस्पून हमने मटर की फिलिंग में डाला था और वन टीस्पून मैं इसमें डाल रही हूँ आलू में।
ये मैंने ब्रेड क्रम लिए हैं, टू टीस्पून इसमें ब्रेड क्रम्स डाल देंगे, इससे बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी हमारे आलू में। आप चाहें तो इस वक्त वन टीस्पून या टू टीस्पून कॉर्नफ्लावर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और टू टीस्पून मैं इसमें ऑयल ऐड करूँगी। इसको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से और आपका आलू अच्छी तरह से मैश होना चाहिए, उसमें आलू के चंक्स टुकड़े नहीं होने चाहिए। ये ब्रेड क्रम्स को मैंने ग्राइंड कर लिया था ब्रेड को जार में और उसको थोड़ा सा भून लिया है पैन में, इस तरीके से ये क्रिस्पी हो जाता है। तो सबसे पहले आप हाथों को ऑयल से ग्रीस कर लीजिए और आलू के हम, आलू का हम थोड़ा बड़ा ही पार्ट लेंगे क्योंकि हम बीच में मटर को फील करने वाले हैं, इसलिए थोड़ा सा बड़ा पार्ट लेंगे आलू का और इस तरीके से कटोरी टाइप हमें बना लेना है। और मटर की फीलिंग को रोल करके हम इसके अंदर फील कर देंगे। इस तरीके से हमें रोल करना है और इसमें डाल के इसको फिल कर देना है, पैक कर देना है हमें। बहुत ही इजीली हो जाता है ये। इसको राउंड करके हल्का सा हम प्रेस कर देंगे हाथों से, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, बस हल्के से। तो ये देखिए हमारी एक टिक्की बनकर रेडी है। मैं दूसरी भी आपको इसी तरीके से बनाकर बताती हूँ। आप हाथों को ऑयल से पहले ज़रूर ग्रीस कर लें। ग्रीस करने से, ऑयल लगाने से हाथों को आलू चिपकेंगे नहीं आपके हाथों पर। अगर आप ऑयल नहीं लगाओगे तो आलू चिपक जाएंगे आपके हाथ पर। तो इस तरीके से कटोरी टाइप आप बना लीजिए और मटर की जो फीलिंग हमने बनाई थी उसको रोल कर लीजिए और सेंटर में डालकर इसको फिल करके पैक कर दीजिए। अभी मटर का सीज़न तो है ही, आप इसको बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। कितना इजी है इसको बनाना। तो ये देखिए सेकंड वाली भी हम, हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। तो सारी टिक्की या पैटीज़ हमने जो भी आप बोले वो बनाकर मैंने रेडी कर ली है। इसको इस तरीके से ब्रेड क्रम्स में हमें ये कर देना है, कोट कर देना है ब्रेड क्रम्स से।
सेकंड वाला भी इसी तरीके से हम सारी जो हमने पैटीज़ बनाई है उसको हम ब्रेड क्रम्ब से कोट कर देंगे। जब भी आप ब्रेड क्रम्स को जार में डालकर ग्राइंड करते हैं तो आप उसको थोड़ा सा भून लीजिए पैन में डालकर, उससे वो क्रिस्पी हो जाते हैं। तो कटलेट या टिक्की आपकी बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होती है। तो मैंने ऑयल ले लिया है। ऑयल में ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। सारी टिक्कियों को हम डाल देंगे ऑयल में। आप चाहे तो इसको तवे पर शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। और फ्लेम आपको मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम बिल्कुल मत कीजिएगा वरना ये टूट जाते हैं, बहुत ही नाजुक होते हैं ये आलू और मटर की टिक्की, इसलिए आपको मीडियम फ्लेम पर ही इसको फ्राई करना है। तो टिक्कियाँ हमारी फ्राई होकर रेडी हो चुकी हैं, हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। तो हमारी Aaloo matar ki pattice बनके बिल्कुल रेडी है, बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए।